काफी दिनों से एक सुचना मिर लही थी कि हमारे आसपास के मार्केट या लखनों के शहरों में कुछ लोगों को हाथ के फिक करेंसिस लग रही थी एक दो तीन ऐसे कोई मिजर नहीं था लेकिन एक बेखा पबलिक की सुचना के टिप आफ में फिर हम लोगों ने अपना टीम क को लगाया उसमें लगातर काम चलती रही इसमें थाना थासबटरा के टीम क्राइम ब्रांच टीम जो इनिशनल डिसेपी संटर के वस्ट के सब्सक्राइब नितितों में चल ली थी चरह लिए लोग लगातर बने हुए थे कल रात को जब सुचना मिली के ऐसे कुछ साथ पास से 50 रुपया, 100 रुपया, 200 रुपया, 5 रुपया के डिनोमेनेशन के अलग-अलग उचाली नोटे मिली हैं, कुछ नोटे अभी भी जब उसके बाद इनको पकड़ा गया, इनसे पूस्ता अश्क्राय से की गई, तो पता चला के और भी नोट बनाने के मिशिन्स और आधे अधुरा बने हुए नोट दी है, जिनको भी बाद में रिकोफर कर लिया गया, उनके साब प्रिंटिंग प्रेस बनाने के बहुत से समगड़ी, जो नोट अभी भी कटे नहीं है, मतलब प्रिंट होके फ्रेस तयार है, बस अप्रोपर शेप में काट के छोड़ना है, उनको पता चल गया, कि उलोग भी सब भी बरामद होगे, पता चलना था, ये लोग टीम के अलग-अलग मेंबर अलग-अलग काम करते थे, इसमें मुख्यत है, जो है, तो सलमान था, जो इस फिक करेंसिस को बनाते थे, एक जमीर है, जिनके माध्यम से ये अलग-अलग में लिए है, कि इनके द्वारा ये टेक्नोजी नोहाव लिया गया, कि कैसे इनको करेंसि को बना जाता है, इसमें जो अभी भी वांची चलना है, हमारा जमीर, पता चलना,